दोस्तों क्या आप YouTube वीडियो के लिए वीडियो एडिटिंग सीखने चाहते हो तो आप बिल्कुल सही वीडियो पर क्लिक किया है इसलिए तो मेरी तरप से सबसे पहले आपको तेंक्स क्यूंकि आपने मेरी वीडियो पर क्लिक किया है दोस्तों दिखिए 99% लोग काइनमेस्टर एप्लिकेशन यूज़ करता है YouTube वीडियो एडिटिंग के लिए और इस वीडियो में मैंने complete tutorial step by step बताया है एक एक point की उपर मैंने बताया है कि काइनमेस्टर की आंदर आप YouTube वीडियो के लिए कैसे वीडियो एडिटिंग कर सकते है तो दोस्तों अगर आप सोच में YouTube पर एक YouTuber बनना है तो इस वीडियो को पूरा गौर से देखना है बिल्कुल इसकिप नहीं करना है पूरा वीडियो लगातार देखना है इसके बाद दोस्तों मैं इतना तो आपको कह सकता हूँ कि इस वीडियो पूरा एक बार देखने की ब देखने को मिल जाता है वीडियो को शुरू से एंट ओक देखना है तो चलिए दूस्तों वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पdefined Türkiye काइन मंश्टर एपलिचिन, आपके तो सबसे पहले तो दूस्तों काइनमस्टर एप्लिकेशन ओपन करने की बाद यहाँ पर दूस्तों लेफ साट पर जो है दिखिए यह जो है यह काइनमस्टर की स्टोर है यही से दूस्तों आप वीडियो फूटेज इस्टिकार बगर डाउनलूट कर सकते हैं और सबसे यहाँ पर दिंखके है सिलेक्ट एस्पेक्ट रेषो अनुट जो है यह यूटूब विडियो के लिए चूज करना है मगाल के लिए विडियो एडिटिंग के लिए 9.16 दूज करना है Instagram या Facebook के लिए one by one choose करना है तो चलिए 16 by nine choose कर लेते हैं चूज करने की बाद सबसे पहले एक वीडियो में input करता हूं वीडियो input करने के लिए यहाँ पर जो बड़ा जो मीडिया है मीडिया पर क्लिक करना है मीडिया पर क्लिक करने की बाद जिस फाइल पर आपके वीडियो रखा है उस फाइल से वीडियो input कर लना है तो यहाँ मेरा वीडियो जो है मैं ओही input करता हूं वीडियो इन्पुट करने की बाद यहाँ पर दिखे राइड जो टीक मर्क है इस पर क्लिक कर देना है इसके बाद वीडियो को फास्ट पोजिशन पर लेके आना है फास्ट पोजिशन पर लेके आने के लिए यहाँ पर दिखे एक बॉटन दिया गए है इस बॉटन पर क्लिक करना है त तो शब से पहले दूस्तो जो वीडियो आप शूट करते हैं, तो इस टाइम दूस्तो fair position में कुछ खुद यहाँ पो आपको kaart करना होता है, और end, जो वीडियो की जो end है Nev. पो कुछ the part आपको kaart करना होता है। क्यूकि stationary में क्या होता है, कि camera जो आप चालू करते हैं तो इस time साथी साथ बात शुरू ने ही होता है यहाँ पर मैं ज़रा वीडियो जो है चालू कर लता हूं इससे पहले मैं sound जो है बिल्कुल zero करता हूं मैंने zero कर लिया है इसके बाद मैं एक बार चालू करता हूं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दिखे शुरू आत में मतलब बात शुरू ने ही होता है यहाँ पर आप देख सकते हैं तो यह जो पार्ट है यह आपको काट करना है तो कैसे यह पार्ट काट करके अलग करना है आपको मैं दिखाता है तो सबसे पहले तो मैं दो चीज़ आपको मतलब नाम बढ़ना चाहूंगा जैसे कि यहापूर दिकी रेट कलर की एक डंडा है यह डंडा आप जहापूर राकेंगे और डंडा राकने की बाद लेफ साइट या राइट साइट अगर आप काट करेंगे तो ओही काट होता है और यह डंडा मेजर्मेंट के लिए है और यह जो वीडियो है यहापूर दिकी एक लाइन है इसको कहा जाता है लेयर यह दो चीज़ याद रखना है इसको कहा जाता है लेयर और यह जो है डंडा है यह आप मेजर्मेंट के लिए है तो सबसे पहले तो मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि फास्ट पॉजिशन कैसे काट करना है तो यह जो लेफ साइट पूर या राइट साइट पूर आप इसी तरह आप सुआइप कर सकते हैं यानि कि आप केश सकते हैं तो यहाँ पर दिखिए बात शुरू नहीं हुआ है यही से बात शुरू हुआ है तो यह जो लेफ साइट है काट करना है काट करने के लिए यह जो लियार है लियार पर क्लिक करना है जब यहाँ पर दिखिए लियार पर मैंने क्लिक किया है इसके बाद यहाँ पर Caesar पर क्लिक करना है Trim to Left और Playhead इस Options पर क्लिक करना है इसके बाद यहाँ पर OK पर क्लिक कर देना है Right Set जो है Complete Card चुका है इसके बाद मैं एक बार Play करता हूँ यहाँ पर दिखिये शुरुवात में बलना शुरू हो चुका है इसके बाद वीडियो की जो Last Position है Last Position पर जाना है तो इसके लिए यहाँ पर एक Bottom दिया गया है इस Bottom पर क्लिक करना है तो Last Position पर आ चुका है यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं केमेरा जो है बॉन कर रहा हूँ तो यह जो Part है यह आपको काट करना है काट करने के लिए दोस्तों जहाँ पर आपका जो Space या बात जहाँ पर खुतम हुआ है यही से दोस्तों Last जो Point है यह आपको काट कर देना है तो चलिए एक बार मैं Play करके आपको मैं दिखाता हूँ तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं यह जो है Complete हो चुका है और यह जो Last Part है यह आपको काट करना है तो Last Position काट करने के लिए दोस्तों Simply इसलिए पर क्लिक करना है और यहाँ पर यह जो डंडा है डंडा की Right साट पर Right साट जो है यह आपको काट करना है तो simply scissor पर click करना है इसके बाद right sorry dream to right of playhead second option choose करना है इसके बाद ok कर देना है यहाँ आप देख सकते हैं कि यह जो है बिल्कुल complete हो चुका है मैं एक बार play कर लेता हूँ तो यहाँ पर देखिए बिल्कुल जो है जहाँ पर बात खतम है यहाँ पर वीडियो भी खतम है इसके बाद दुस्तों आप बात करते हैं कि यह जो वीडियो है वीडियो की sound case से increase करना है यहाँ की sound case से बढ़ाना है तो बढ़ाने के लिए होर एक काम में सबसे पहले आपको इस लियार पर क्लिक करना होता है यह आपको याद रखना है इसके बाद यहाँ पर देखिए एक माइक की आइकन है इस आइकन पर क्लिक करना है यहाँ पर दुस्तों दी यह जो चीज है इस पर कुछ भी नहीं करना है यहाँ पर देखिए 100 है यह आपको 200 कर लेना है जितना है आपके मरजी sound उतना यह यादा करना है इसके बाद okay कर देना है sound दो तरह increase किया जाता है काइन master के अंदर इसके बाद फिर लियार पर click करना है यहाँ दिखे कुछ options आया है तो यहाँ पर options के अंदर और एक option देखने को मिलता है जैसे की volume envelope इस options पर click करना है इस options पर जैसे आप click करेंगे यहाँ पर दिखे लियार की ठीक मिडिल में एक डंडा की निशन आ चुका है तो यह जो है 100 है 100 में से direct 200 करना है तो यहाँ पर लियार के लियार की मिडिल में जो डंडा है यह पूरा उपर की तरफ गया है इसके बाद यह वीडियो पूरा लाश्ट तो यानकी लाश्ट पॉजिशन तो आपको किचना है 200 कर देना है इसके बाद okay तो sound की जो बात है complete हो चुका है आप बात करते हैं कि इसमें इस लियार पर click करना है इस लियार पर click करने की बाद अगर आप चाहते हो कि आपकी वीडियो में design करना है या किसी clip या graphics add करना है यहाँ पर दुस्तों देखिए कि सबसे पहले चलिए graphic छो click करना है इस options पर click करने की बात दुस्तों अगर आप चाहते हो कि आपकी वीडियो शुरुआत में मतलब zoom से zoom in होना है तो दुस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है कि जरा zoom करना है यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं जरा zoom किया है इसके बाद दुस्तों simply आपको क्या करना है कि ये राइट चिन्नों पर क्लिक कर देना है इसके बाद एक बार मैं वीडियो प्लेय करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि वीडियो दिरे दिरे जूम इन होते रहता है तो मैंने क्लिक किया है क्लिक करने के बाद दूस्तों यहाप और आप देख सकते हैं दिरे दिरे जूम इन हो रहा है तो इसी तरह दोस्तों एही से ये काम किया जाता है दोस्तों अगर आप चाहते हो कि ये पूरा वीडियो जूम जूम आउट होके देखना है तो दोस्तों ये जो जूम ओप्शन है इस पर क्लिक करना है जितना जूम करना है आप करना है इसके बद दुस्तों यहाँ पर जो is equal to options है इस पर click कर देना है इसके बद right पर click करना है तो यह पूरा video जूम की तरह आप देख सकते हों तो चलिए दुस्तों मैं यह un-jom कर लेता हूं यह click जो है मैं हटा देता हूं इसके बद OK इसके बाद आप बात करता है कि फिर से लियर क्लिक करنا है। यहाँ पर दूस्तू अगर आप चाहते हो कि आपकी वीडियो में ग्राफिक ये ऐड में क्लिक पर क्लिक करना है। इसके बाद दुस्तों यहाँ पर दिखे कुछ designs दिया गया है, जो भी designs आपकी वीडियो में आप input करना चाहते हों, यही से आप input कर सकते हों, जैसे कि मैंने इस powerful पर click किया है, और यहाँ पर एक graphic में add करता हूँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि graphic शुरू हो चुका है, ग्राफिक जो है चलना शुरू हो चुका है, तो दुस्तों मैं यह cancel कर लता हूँ, cancel करने के लिए दुस्तों non options पर click करना है, cancel हो चुका है, आप बात करते हैं फिर से layer पर click करना है, निचे दिके speed control, तो इस options की दु कर सकते हैं, जैसे कि दुस्तों यही से आप speed ज़्यादा कर सकते हैं, और दुस्तों आप speed कौम भी कर सकते हैं, जैसे कि दुस्तों मैं यहाँ पर जड़ा speed करके आप लोगों को मैं दिखाता हूँ, यहाँ आप देखिए speed जो है 1 पर रखा है, तो 1.5 मैंने कर दिया है, या टू पर पॉइंट पर मैंने कर दिया है इसके बाद सेव करने के बाद दूस्तों एक बार मैं वीडियो चालू करता हूं तो आप मेरा जो वीडियो है वीडियो पर देखना है तो वीडियो की तो आप देख लिजे कि कितना इस्पिट से यह चालू हुआ है यानि कि इतना इस इसके बाद दुस्तो मैं वहां पकर लेके आता हूं और किलिक करना है पूर से यह इंड़र देखिये बाद Q2 दोस्तो यहां पर दीखिए रॉटर्टेठ एंड डियौर्न यानकि की दुस्तो आपकी बिड़ियो है इल्कूल उल्टा हो चुपा है तो फिर पर फिर से दुस्तो आप इसी था दूस्तो यहाई पर विडियोग कर सकते हैं, तो चलिए यही पर save कर लेता हूँ, इसके बाद दूस्तो आपको करना क्या है, फिरसे लेयर पर क्लिक करना है, क्यूँकि दूस्तो यहाई पर जितना options है एक एक options की बारे में हम बात करने वाले है और आप लोग को सिखाने वाले है रोटेड एंड मिरोर की निचे दिखिए कालर फिल्टर इस ओप्शन पर क्लिक करना है अगर आप चाहते हो कि आपकी वीडियो जो है ब्लेक अन्वाइट करना है तो ब्लेक अन्वाइट यहाप पर दिखिए यह आप चूज कर सकते है के बाद डान पर क्लिक कर देना हैं इसके बाद फिरके लियार पर क्लिक करना है इसके बाद निचे की दरा1000 करना है यहाँ पर दुस्तो देखिए tallar adjustment इस options पर क्लिक करना है यहाँ पर देखिए 3 options दिया गया है जैसे कि first जो option है आपकी वीडियो की brightness आप ज्यादा कर सकते हैं इसके बाद दुस्तों यह जो है यहापर दिखे color है तो यह भी आप कर सकते हैं आपके हिसाब से यहापर दुस्तों यह दिखे वीडियो की जो color है और भी आप ज्यादा कर सकते हैं तो आपके हिसाब से दुस्तों वीडियो क कि कलर जो है एही से किया जाता है इसके बाद डान ऑप्शन पर क्लिक करना है इसके बाद दुस्तों लियार पर क्लिक करना है फिर से और बाकी जो ऑप्शन है ऑप्शन की बारी में बात कर लेते हैं यहाप और दुस्तों सबसे पहले मैंने बता दिया बॉलियम जो है यह कॉं अगर आप चाहते हो कि किसी एक लड़की की आवाज में सुनना है तो आप एही से चूज कर सकते हैं अगर आप चाहते हो कि आपकी जो आवाज है आपकी जो बॉइस है किसी एक बुड़ा मतलब लोगों की आवाज होना चाहिए तो एही से आप कर सकते है अगर आप चाहते हो कि किसी शोरून की अंदर जिस तरह आवास किया जाता है इसी तरह आवास करना है तो एही से आप कर सकते हैं तो दुस्तो ये आपको मतलब एक एक करके Select करना है और सुनना है इसके बाद आपको Choose करना है इसके बाद दुस्तों चलिए डान ओप्शन्स पर क्लिक करते हैं इसके बाद दुस्तों फिर से आपको लियार ओप्शन्स पर क्लिक करना है लियार ओप्शन्स पर क्लिक करने के बाद नीचे आप देख सकते हैं जैसे की audio filter और यहाँ पर यह जो option है, यह options की कोई ज़रुवत नहीं है, आप बात करते हैं कि दूस्तों आपको क्या करना है, जैसे कि दूस्तों यहाँ पर अगर आप चाहते हों कि यह जो layer option है, आप बात करते हैं, layer options की अंदर क्या-क्या options देखने को मिलता है, सबसा पहले मै layer की options पर क्लिक करता हूँ, इसके बात दूस्तों एक-एक options की बारे में मैं आपको complete बताने वाला हूँ, तो मान लिजे दूस्तों आपकी वीडियो पर आप review यानि कि कि किसी और एक चीज आपकी वीडियो पर आप दिखाना चाहते हो, तो दूस्तों यह जो layer है, layer पर क्लिक करके यहाँ पर first सबसे top जो media option है, इस options पर क्लिक करना है, इसके बात दूस्तों मान लिजे कि मैं एक photo दिखाना चाहता हूँ, तो चलिए मैं एक photo यही से choose कर लेता हूँ, यहाँ आप देख सकते हो, यह photo आ चुका है, तो दूस्तों यही से आप चूटा या बढ़ा कर सकते हैं, और दूस्तों अगर आपकी हिसाब से, अगर आप चाहते हो कि आपकी photo किसी एक corner पर save करना है, तो दूस्तों यह directly आप corner पर save कर सकते हैं, और यही से दूस्तों आप चूटा या बढ़ा कर सकते हैं, इसके बात दूस्तों यह जो एक एक options की, मतलब काफी सरा डेर सरा options ह करता है, जैसे कि दूस्तों अगर आप यह photo fast position से दिखाला चाहते हो, तो आप दिखा सकते हो, जैसे कि माल लिजे दूस्तों अगर आप तुड़ा, मतलब वीडियो तुड़ा बहुत चलने की बाद आप यह photo दिखाला चाहते हो, तो दूस्तों यह आप और आप देख सकते ओको शिलेट करना है चलिए दुस्तो में एक बार वीडियो प्ले करता हो और आपको दिकाता हूँ ऑचो दुस्तो मैं ने वीडियो प्ले कर दिया है यहाँ पर आप देख सकते यह फोटो अब ही तो आ sob तो एक design करके यानि की एक animation डाल सकते हैं चलिए मैं यह photo पर click करना है इस layer पर click करना है यहाँ पर दोखे in animation इस options पर click करना है यहाँ पर दोस्तों डेर सरा options देखने को मिलता है जैसे की fade, pop, slide right, slide left तो चलिए मैं यहाँ पर slide left चूज़ कर लेता हूं right मैं choose कर लेता हूं तो यहाँ पर दोस्तों दिखिए जो starting होता है तो कुछ इस तरह मतलब input होता है यह photo चलिए मैं ज़रा video play कर लेता हूं यहाँ पर दोस्तों दिखिए कुछ इस तरह यहाँ पर मतलब add होता है यह photo तो इसके बाद दुस्तो इसलिया पर फिर से क्लिक करना है निचे दिखिए आउट ओफ एनिमेशन तो इस ओप्शन पर क्लिक करना है यानि कि दुस्तो यह फोटो कैसे यहां से रिमूब करना है यानि कि रिमूब करते समय कैसे एनिमेशन करना है तो इसके लिए दुस्तो यह यहां पर आप देख सकते हैं, slide left चली चुमें choose करता हूं, तो यहां पर left side पर होके remove हो जाता है, वर यह जो है remove करने का कितना speed से remove होता है, यही से आप speed और भी choose कर सकते हैं, जितना दूस्तों आप ज्यादा करोगी उतना दीरे-दीरे remove होते रहता है, जितना fast करोगी उतना fast यहां पर remove होता है, यही से दूस्तों animation किया जाता है, इसके बाद done options पर click करना है, इसके बाद दूस्तों फिर से इस layer पर click करना है, और यहां पर और भी options देख सकते हैं, जैसे कि दूस्तों cropping, cropping यह जो image है, आगर आप crop करना है, किसी एक part crop करके आप चुपाना चाहते हों तो दूस्तों crop options पर click करके आप crop भी कर सकते हैं, जैसे कि यहां पर आप देख सकते हैं कि यह crop हो चुका है, तो इसी तरह दूस्तों आप crop भी कर सकते हैं, इसके बाद done, इसके बाद दूस्तों फिर से layer पर click करना है, इसके बाद क्या करना है, कि निचे की तरह आना है, यहा दूस्तों आपको क्या करना है कि Done Options पर क्लिक कर देना है Done Options पर क्लिक करने की बाद चलिए यहाँ पर मैं लियार पर फिर से क्लिक करता हूं Second जो Options है दूस्तों यहाँ पर दिखिए और एक बात मैंने बूल गये था कि दूस्तों यहाँ पर मैंने एक Image इस input करके दिखाया है, अगर आप चालते हो कि किसी एक वीडियो यहाँ पर input करना है तो दोस्तो इस media पर click करके आप वीडियो भी add कर सकते है इसके बाद दोस्तो facing यानि की effects यह आप देख सकते हैं दोस्तो और एक options की नाम यहाँ पर left side पर दिखाई देता है लेकिन white की बज़े से यहाँ पर com दिख रहा होगा तो facts पर click करना है effects पर जैसे click करेंगे तो यह जो option है इसका मतलब यह है कि दोस्तों अगर आप tech related video बानाते हो या किसी चीज आप मतलब hide करना चाहते हो तो दोस्तों एही से hide किया जाता है जैसे कि दोस्तों basic effects इस options पर click करना है यहाँ पर दो options देखने को मिलता है कोई भी एक option आपको choose करना है इसके बाद down options पर click कर देना है तो जैसे कि दोस्तों मैंने जो move है मैं यह hide करना चाहता हूँ या चुपाना चाहता हूँ या इसको कहा जाता है बलार तो बलार करना चाहते हो तो दोस्तों यहाँ पर दिखे सेटिंग है सेटिंग पर दिखिए दोस्तों बलार जो है यह टू है तो दोस्तों और भी ज्यादा कर सकते है जितना करोगे दोस्तों उतना ही दोस पर डिलेट बोटन है इस ओप्शन पर क्लिक करना है इसके बाद दुस्तों फिर से लियार पर क्लिक करना है नेक्स्ट जो है दुस्तों ओबारले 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 ओप्शन पर क्लिक करना है यही से दुस्तों आप इस्टिकार और फोटोग्राफ यही से दुस्तों आप द internetON करना है यह काहिनश्टर की स्टोर है स्टोर से diowlol न्याट करना होगा इसके बाद आपकी वीडियो पर pre coffee ride की हिसाब से आप इस्तेमाल कर सकते हैं इसके बाद़ done options पर क्लिक कर देना है इसके बाद दूस्तों फिर से कर लेता हूं काईन मेशटर टाईप करने कि बद डूस्तोuk क्रreiben करने की बद दोस्तों करने यह जो काईटमस्टर आपने टाइप किया यह बड़ा चूटा आप कर सकते हैं ब्लस्तों यहाँ पर दिखे white box है इस box पर click करके आप color भी चूज कर सकते हैं यही से दुस्तो color चूज किया जाता है जैसे कि दुस्तो यह पर आप देख सकते है color चूज हो रहा है तो यह जो options दिया गया है आप इधर उदर करना है इसके बाद दुस्तो color आपके हिसाब से आपको चूस करना है इसके बाद दुस्तो डान ओप्शन्स पर क्लिक करना है यह वाइट हो चुका है इसके बाद दुस्तो क्या करना है कि निचे आना है निचे आने की बाद दुस्तो यहाँ पर निचे और भी ओप्शन्स देख सकते हैं जैसे कि दुस्तो यह ग्लो जो है यह ओन कर यहापर दुस्तों दिखिये outline, background color, तो background color आपको one जाहिए, इसके बाद दुस्तों background color की उपर एक बर click करना है, यही से दुस्तों आप color चूज करना है कि background की color कोई सा आप पसंद करते हो, जैसे कि दुस्तों मैं यहापर white रख, white यहापर set कर लेता हूं, तो चलिया मैं यहाप पर वाइट सेट कर लेता हूं तो दुस्तों एही से वाइट या रेड जो भी आप चाहते हो आप चूज कर सकते हो तो चलिए दुस्तों मैं यहापर वाइट चूज कर लेता हूं और एही से दुस्तों आपको एगजस्टमेंट करना है कि वाइट या कौन सा कालर आप सेट कर करना चाहते हो तो दूस्तों एही से थुड़ा बहुत टाइम लगता है इसके बाद दूस्तों आप आपके हिसाब से आप कर लेना है कि कोई यहाँ पर वीडियो में अगर कॉंप्लिट आपको मैं दिखाने लग जाओ न तो वीडियो काफी लंबा हो सकता है इसके बाद दूस्तों यहाँ पर दिखके निचे फूल वाइट्स बेग्राउंड यह भी आपको वन करना होता है अगर आप किसी चीज यहाँ पर टाइप करते हो इसके बाद दूस्तों य जो आपने टाइप किया है यह आप सबसे निचे यहाँ पर आप फीट कर सकते हैं फीट करने की बाद दूस्तों डान पर क्लिक करना है इसके बाद दूस्तों यह जो आपने टाइप किया है राइटिंग इसको भी आप एनिमेशन डाल सकते हैं एनिमेशन डालने के लिए द तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसके बाद दूस्तो यह जो इतना इस्पिट से चल रहा है, इस्पिट आप कौम ज्यादा कर सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसके बाद दूस्तो डान ओप्शन पर क्लिक करना है, डान ओप्शन पर क्लिक करने की बाद दूस्त तो यह जो writing है यह complete हो चुका है इसके बाद दूस्तों आप क्या करना है कि down options पर click कर देना है इसके बाद दूस्तों फिर से layer पर click करना है और इसके बाद दूस्तों निचे दिखिए एक pencil icon है यानि कि handwriting इस options पर click करना है इस options पर click करना है इस options पर click करने की बाद दूस्तों अग तो मैंने यह option choose किया है और यहाँ पर दूस्तों मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि यह particular options आप मतलब area की हिसाब से आप दिखा सकते हो इसके बाद down options पर click करना है दूस्तों यहाँ पर handwriting मैंने choose किया है इसको भी आप animation डाल सकते हो तो animation डालने के लिए दूस्तों निचे यह handwriting लियार पर click करना है इसके बाद दूस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह जो animation है कुछ इस तरह दिखाई देता है तो first options पर click करना है इसके बाद दूस्तों यहाँ पर जो भी कोई भी option आप choose कर सकते है इसके बाद दुस्तों मैं जरा दिरे-दिरे करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरह यह काम करता है तो दुस्तों एही से यह काम किया जाता है इसके बाद दुस्तों फिर से लियार पर क्लिक करना है और यहाँ पर दुस्तो लियार की अंदर जो भी options है मैंने एक एक करके आपको बता दिया है इसके बाद दुस्तो निचे आचुका है बोईस तो बोईस पर क्या करना है माल लिजे दुस्तो आप किसी वीडियो की बोईस ओबार करना चाहते हो जैसे कि आपने एक वीडियो वन लैंसे या Facebook या YouTube से डावन डूट किया है और इस वीडियो की जो आवाज है बोईस है आप काट करके आपकी बोईस आप एड़ करना चाहते हो तो दुस्तो यही से आप बोईस एड़ कर सकते हो जैसे कि दूस्तो बोईस पर क्लिक करना है इसके बाद यहाँ पर दिखे स्टार्ट स्टार्ट पर जैसे क्लिक करेंगे इसके बाद आपको क्या है बोईस ओबार करना होता है तो अब क्या होता है कि इस वीडियो में आपकी जो बोईस है यह बोईस ओबार होता है तो चलिए दुस्तों यह मैं cross कर लेता हूँ इसके बाद दुस्तों मान लिजिए यह जो वीडियो मैंने यहाँ पर input किया है इस वीडियो की voice जो है मैं card करना चाहता हूँ तो वीडियो की layer पर click करना है इसके बाद दुस्तों Caesar पर click करना है इसके बाद दुस्तो सबसे निचे एक option देखिए extract audio इस options पर click करना है जैसे ही दुस्तो आप click करेंगे इसके बाद देखिए दुस्तो निचे यहाँ पर दिकाई देता है तो चलिए दुस्तो मैं down पर click किया है और इसके बाद दुस्तों निच्छे यहाँ पर आप देख सकते हैं जो voice है बिल्कुल एक्स्ट्रा हो चुका है यहाँ पर तो दुस्तों इस options पर click करना है delete पर click कर देना है तो आपकी voice जो है delete हो जाता है तो चलिए दुस्तों मैं यह cancel कर लेता हूँ इसके बाद दुस्तों आप क्या करना है कि दुस्तों यहाँ पर right side पर देखे audio यानि कि दुस्तों कि आप बहुत ऐसे video देखते होंगे कि video की background में एक music चले रहा है तो music कैसे add करना है तो दुस्तों यहाँ पर audio पर click करना है और जो भी music आप आपकी video पर set करना है दुस्तों यही से आप set कर सकते हैं जैसे कि दुस्तों मैं एक music यही से add कर लेता हूँ चलिए तो मैंने यहाँ से एक music जो है add कर लेता हूँ तो मैंने यह music add किया है इसके बाद दूस्तों क्या करना है music add करने के लिए plus icon पर click करना है दूस्तों click करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं यह music आ चुका है तो इस music को दूस्तों आपको काम करना होता है तो आप जाके दूस्तों आपकी वीडियो पर मतलब original की हिसाब से दुस्तो एजर्स होता है तो दुस्तो इस जो music है इस लियार पर click करना है इसके बाद दुस्तो यहाँ पर एक option देखिए यह जो option है इस options पर click करना है इसके बाद दुस्तो यहाँ पर देखिए music की जो volume है यह 100 है तो दुस्तो यह volume जो है maximum आपको 15 से 20 तो आप राख सकते हो अगर दोस्तों उससे ज्यादा आप बोलियम राखोगी तो आपकी जो बोईस है बोईस काट कर देगा इस मेजिक से इसलिए दोस्तों आपकी जो बोईस की जितना मतलब हाई स्पीट होता है जितना तेज होता है उससे मतलब मतलब आपको यह मेजिक का जो बॉलियूम है कौम रखना चाहिए तो अब दूस्तों आपकी जो बॉयस है बॉयस और मुजिक जो है एक्जास्ट होता है तो दूस्तों यहाँ पर दिखे मैंने 18 कर दिया है इसके बाद यह वीडियो पूरा कीचिरा है लेफ साइट पॉर इसके बाद दूस्तों यहाँ पर कि लास्ट पोजिशन पर मैं आ चुका हो तो दूस्तों यहाँ पर हंडेट में से 18 करना है तो चलिए दूस्तों मैंने 18 कर दिया है इसके बाद दूस्तों मान लिजे कि आपकी जो वीडियो है मान लिजे आपकी वीडियो 12 मिनिट का है और आपने जो मुजिक एड़ किया है यह 2 मिनिट का है तो पूरा वीडियो पर आपके इसे मतलब सेट कर सकते हैं तो पूरा वीडियो में दूस्तों यह मेजिक एड़ करने के लिए दूस्तों यह लियार पर क्लिक करना है इसके बाद दूस्तों यहाँ पर एक ओप्शन दिखिए लोप इस ओप्शन पर क्लिक क करने के बाद निचे याँ पर दिखे एक्स्टेंट टू एंड और प्रोजेक्ट इस ओप्शन ओन कर देना है तो आपकी जितना वीडियो लंबा है पूरा उतना तोक आपकी जो बेग्राउंड मीजिक है सेट हो जाता है इसके बाद दोस्तों डान पर क्लिक करना है तो दोस् की बारे में आपको मैं बताया हूं इसके बाद दोस्तों चलिए फास्ट पोजिशन पर आते हैं दोस्तों फास्ट पोजिशन पर आने की बाद दोस्तों यह वीडियो अगर आप मान लिजिए कॉम्प्लिट हो चुका है तो दोस्तों यह सेव करना है लेकिन दोस्तों मैं आ आपको दिखाता हूं कि वीडियो की जो बेग्राउंड है कैसे रिमूब करना है तो चलिए दूस्तों सबसे पहले में आपको दिखाता हूं कि कैसे सेव करना है सेव करने के लिए दूस्तों यहाप दिखे जो श्यार बटन है श्यार बटन पर क्लिक करना है जैसे आप क्लिक क और यहाँ पर देके twenty-four cinema, यह आपको set करना है, इसके बाद दुस्तो, btring major जो है, दूस्तो maximum आपको five nb, होना चाहिए, इससे com नहीं, नहीं रखना है, और उससे 자दा भी नहीं करना है, इसके बाद दुस्तो, यहाँ पर देके five point, zero four, मैंने MBPS रखा है इसके बाद दूस्तो एक्सपोर आप्शंस पर क्लिक करना है तो एक्सपोर आप्छंस पर चलिए मैं क्लिक करता हूं क्लिक करने के बाद दूस्तों यहाँ पर आपकी वीडियो की हिसाब से यहाँ पर एक्सपोर्ट होता है अगर आपकी वीडियो ज्यादा लंबा है तो आपको वीडियो जो है एक्सपोर्ट होने में टाइम ज्यादा लाग सकता है तो चलिए दुस्तों मैं कैंसल कर लेता हूं इसके बाद दुस्तों मैं आपको चूज करना है चूज करने की बाद दूस्तों क्या करना सबसे पहले मीडिया पर क्लिक करना है इसके बाद दूस्तों आप जो भी राखना चाहते हो वीडियो की बेग्राउंड में वही आपको सबसे पहले बेग्राउंड आपको चूज करना है चलिए दूस्तों मैं या विडियो की बेगराइंड आप रिमुट करना है करना चाहते हो ये वीडियो इनपूट करना है तो ये वीडियो इंपुट करने के लिए दूस्तो इस मीडियो पर क्लिक नहीं करना है लियार पर क्लिक करना है लियार पर क्लिक करना है लियार पर क्लिक करने के बाद सबसे टॉप जो है मीडिया इस ओप्शन पर क्लिक करना है इस ओप्शन पर क्लिक करने के बाद दूस्तो यहाँ पर दिखे मैंने जो वीडियो यहाँ पर रखा है सबसे निचे तो चलिए मैं इंपुट कर लेता हूं तो दूस्तों यहाँ पर दिखे यह जो वीडियो है मैंने रखा है तो यह मैंने इंपुट किया है इसके बाद दूस्तों यह वीडियो दिखे यहाँ पर जो एरि लियार है लियार पर क्लिक करना है इसके बाद दूस्तों यहापर दिखे कुछ ऑप्शन आ गया है तो दूस्तों यहापर एक ऑप्शन स्क्रॉल करना है यहापर एक ऑप्शन आप देख सकते हैं क्रोमा की इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है इसके बाद दूस्तों यहापर द हिसाब से आपको select करना है तो यहाँ पर दूस्तों देखिए यह मैंने complete कर लिया है इसके बाद दूस्तों यह जो है मैंने और भी करता हूं तो आपके हिसाब से दूस्तों आपको save करना है यहाँ पर दिखे पूरा remove हो जाता है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तो दूस्तो इसी प्रोकार आपको remove करना है इसके बाद दूस्तो down पर क्लिक कर देना है इसके बाद दूस्तो यहाँ पर क्या करना है जो भी background है यह पूरा right side पर कीचना है जितना लंबा वीडियो है उतना तो प्लेय करने के बाद दूस्तों आप देख सकते हैं वीडियो की जो कालर है बेग्राउंड जो है बिल्कुल चेंज हो चुका है और ये जो बेग्राउंड मैंने एड किया है इससे काम चल रहा है तो दूस्तों ये बेग्राउंड रिमूब करने के लिए जो भी की background आप रिमूब करना चाहते हो इस वीडियो की जो background color है यह green होना चाहिए तो आप दुस्तो जाके आ के आप वीडियो की background रिमूब कर सकते है अधर वाइस दूस-तो आप बिल्कुल रिमूब नहीं कर सकते है यह आपको हमेशना याद रखना है तो इसके बाद दुस्तों यहाँ पर श्यार बटन पर क्लिक करके दुस्तों यहाँ पर एक्सपर्ट पर क्लिक कर देना है तो दुस्तों वीडियो की हिसाब से यह एक्सपर्ट होता है जितना वीडियो बड़ा है उतना टाइम लगता है जितना वीडियो चोटा है ही इतना समय लगता है सव दूस्त्तों कारास से इस तरह वीडियोपक एडिस करना है तो दूस्तों आज कुछ पतनी इस लाइक करना है इस छलन वनहिंटम जब्सक्राइब करना आजकंगो वीडियोपक्र